नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस नई वीडियो में। तो हम रोज़ की तरह आपके पास, आपके लिए एक और नई वीडियो लेके आ गए हैं। ये वीडियो जो है आपको दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे के लिए है। तो चलिए हम जानते हैं इस वीडियो में क्या क्या खबर आ रही है। जैसा कि आप देख रहे हैं, दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे जो उत्तर प्रदेश के कई शहरों से गुजरेगा, उसका काम जो है सो दिसंबर 2023 तक जो है सो पूरा होने की संभावना है। अस्थायी समय जो है वो 2024 भी था, लेकिन वो 2023 में जो है पूरा करने का जो है सो संशोधन समय सीमा कर लिया गया है कि 2023 में वो कंप्लीट हो जाएगा। इस एलिवेटेड रोड के निर्माण के बाद दिल्ली के बीच यात्रा का समय और देहरादून पाँच से छः घंटे से घटकर सिर्फ दो घंटे रह जाएगी। यानी जो हमारे पाँच से छः घंटे दिल्ली और देहरादून में जो समय लगता था, वो अब दो घंटे में हम दिल्ली से देहरादून जा सकते हैं। इस एक्सप्रेसवे का रूट दिल्ली से गाज़ियाबाद जो है होते हुए सहारनपुर होगा। यह एक्सप्रेसवे देहरादून में बनकर तैयार होगा। दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे की लंबाई जो है सो 210 किलोमीटर होगी। इस एक्सप्रेसवे का ज़्यादातर हिस्सा उत्तर प्रदेश में पड़ेगा। यह दिल्ली से 12 लेन का होगा ताकि एनसीआर के एक्सप्रेसवे से यातायात आसानी से गुजरे। हालाँकि बाद में इससे सिक्स लेन कर दिया जाएगा। दिल्ली में 14 किलोमीटर और गाज़ियाबाद में 12 किलोमीटर में जो है सो ये 12 लेन होगी। यानी दिल्ली में जो है सो चौदह किलोमीटर तक बारह लेन होगी और गाज़ियाबाद में बारह किलोमीटर तक जो है सो इसकी बारह लेन होगी। उसके बाद जो है सो सिक्स लेन हो जाएगी। अभी देहरादून जाने के लिए लोग दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे का इस्तेमाल करते हैं। इस नए एक्सप्रेसवे से दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर दबाव कम हो जाएगा। एक्सप्रेसवे का शुरुआती पॉइंट जो है सो अक्षरधाम होगा, यानी ये दिल्ली का जो अक्षरधाम है वहाँ से एक्सप्रेसवे का जो सो स्टार्ट होगा। इसे ईपीआई के साथ भी जोड़ा जाएगा, यानी एक्सप्रेसवे के शुरुआती सेगमेंट में सात एंट्री और एग्जिट पॉइंट होंगे। तो ये अक्षरधाम से जो है सो पाँच फाइव पॉइंट फाइव किलोमीटर के बाद गांधीनगर गीता कॉलोनी में प्रवेश और निकास द्वार होंगे। कोई भी आईएसबीटी दिलशाद गार्डन मार्ग पर 7.4 किलोमीटर यानी खुजरी पुस्ता मार्ग पर जो है सो 9.5 किलोमीटर और सिग्नेचर ब्रिज मार्ग पर 11.2 किलोमीटर के बाद एक्सप्रेसवे पर चढ़ और उतर सकता है। तो ये हमारी लंबाई है, इतने इतने किलोमीटर के बाद जो है सो आप एक्सप्रेसवे पे चढ़ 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 सकते हैं और उतर सकते हैं। एक्सप्रेसवे से सहारनपुर, बागपत, मुजफ्फरपुर, हरिद्वार, सांवली और हरियाणा के निवासियों को भी फ़ायदा होगा। जो लोग बागपत से काम के सिलसिले में दिल्ली पहुँचते, पहुँचने में डेढ़ घंटे से ज़्यादा समय लेते थे, वे एक घंटे से कम में समय में अक्षरधाम पहुँच सकेंगे। इसके बीच की दूरी घटकर महज अट्ठारह किलोमीटर रह जाएगी। एक्सप्रेसवे पर अनुमान, अनुमानित स्पीड लिमिट 100 किलोमीटर प्रति घंटे होगी।
जो लोग ऋषिकेश घूमना चाहते हैं उन्हें भी इससे फ़ायदा होगा. वे देहरादून होते हुए मात्र तीन घंटे में आध्यात्मिक नगरी पहुंच सकते हैं. यह सड़क दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में यातायात को कम करने में मदद करेगी. यानी हम जो दिल्ली से देहरादून पहले जाते थे या अभी जाते हैं तो पाँच से छः घंटे कम से कम लगते हैं. वहीं पे हमें अब दो घंटे का समय जो है सो दिल्ली से देहरादून जाने में लगेगा. तो ये थी हमारी इस वीडियो की कुछ नई अपडेट. तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही. फिर मिलेंगे हम आपसे एक नई वीडियो में नई खबर के साथ. तब तक के लिए धन्यवाद.